सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।
Welcome back to my channel consult with Hamida. आज मैं बात करने वाली हूँ कि बच्चा रोते रोते अचानक से सांस रोक लेता है, क्या करना चाहिए। ये एक बहुत ही परेशानी वाली बात हो जाती है जब बच्चे रोते रोते अचानक से सांस रो, रोक लेते हैं। ऐसे में आ, उनका शरीर कभी-कभी नीला पड़ने लगता है, ख़ास तौर पे होंठ नीला पड़ने लगता है और बच्चा एकदम अकड़ सा जाता है। ऐसा क्यों होता है, तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मैंने एक नया चैनल शुरू किया है वुमेन circle के नाम पे। अगर आपने उस चैनल पे विज़िट नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार विज़िट ज़रूर करिएगा और वहाँ आप लोगों से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो मिलेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बच्चे जो अचानक से रोते रोते सांस रोक लेते हैं, इसकी दो वजह हो सकती है। एक तो ये हो सकता है कि आपके बच्चे को अंदरूनी कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो, कहीं उसके बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है जिसके वजह से वो रो रहा है और रोते रोते उसने सांस रोक लिया। और एक जो मेन वजह होती है ख़ास करके बच्चों में जो बहुत ही ज़्यादा ज़िद होती है, उस ज़िद की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही जल्दी रोने लगते हैं बहुत ज़्यादा, और उस वजह से वो सांस रोक लेते हैं। इसको ब्रीथ होल्डिंग स्पेल कहते हैं। ये लगभग चार पाँच परसेंट बच्चों में पाई जाती है, ज़्यादा बच्चों में नहीं होता है ऐसा, लेकिन जो भी चार पाँच परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं उनके साथ होता है और उनके माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं जब बच्चे ऐसा करते हैं, क्योंकि सांस रोक लेते हैं, पूरी बॉडी ऐंठ जाना, नीला पड़ जाना, तो बहुत ही टेंशन होती है कि कहीं बच्चे ने सांस नहीं ली तो क्या होगा। कभी-कभी बच्चे बेहोश हो जाते हैं। और जो ज़्यादातर ये देखा गया है लगभग दो साल के बच्चों में ज़्यादा ये चीज़ें देखी गई हैं। ये ब्रीथ होल्डिंग स्पेल होता है, ये तीन तरह का होता है। पहला होता है साइनोटिक स्पेल, दूसरा होता है पलियोड स्पेल, तीसरा होता है मिक्स्ड स्पेल। जो पहला है साइनोटिक स्पेल, इसमें ज़्यादातर बच्चे जो होते हैं वो ज़िद करते करते अचानक से रोने लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा सांस रोक लेते हैं, इनके होंठ नीले पड़ जाते हैं और जो इनकी मांसपेशियाँ होती हैं वो एकदम अकड़ सी जाती हैं और इसकी वजह से इनका शरीर जो होता है, उनकी पूरी बॉडी जो होती है एकदम कड़ी हो जाती है और सांस ले नहीं पाते, एकदम रोक लेते हैं। और इस वजह से कभी-कभी बच्चों को झटके भी आ सकते हैं और कभी बच्चा बेहोश भी हो सकता है। लेकिन जो ये बेहोशी होती है एक मिनट से ज़्यादा की नहीं होती है और अगर आपका बच्चा एक मिनट से ज़्यादा बेहोश हो जाता है आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और अगर आपका बच्चा बार-बार ऐसा कर रहा है तो आपको एक बार उसकी वीडियो बना लेनी है और आपको डॉक्टर को दिखाना है ताकि डॉक्टर आसानी से इसको समझ सके और उसका ट्रीटमेंट कर सके, अगर बार-बार आपका बच्चा ऐसा कर रहा है तो। और जो दूसरा है पलियोड स्पेल, इसमें बहुत ही ज़्यादा दर्द होती है, तो इस ये चीज़ होती है कि बच्चे अब सांस रोक लेते हैं, इसमें बच्चे के दिल की धड़कन कम हो जाती है, उसको पसीना आने लगता है, बच्चा सुस्त हो जाता है, तो इसमें ऐसा हो सकता है।
और जो तीसरा है मिक्स्ड स्पेल, इसमें दोनों का मिक्सचर होता है, लेकिन ये पाँच साल का बच्चा जब तक होता होता है धीरे धीरे उसमें काफ़ी कमी आने लगती है और बच्चे की आदत छूट जाती है। अब आपको ध्यान देना है, जो मैं आगे बताने जा रही हूँ कि अगर आपका बच्चा ऐसा करता है तो आपको क्या-क्या करना चाहिए। डॉक्टर से अगर आप सलाह ले रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आपके बच्चे को ज़्यादा दिक्कत है, और घर पे भी आपको क्या-क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपका बच्चा ये करता है, आप उसकी पीठ को धीरे-धीरे सहला सकते हैं, हल्की सी थपकी दे सकते हैं जिससे बच्चा सांस ले। आपको ये करना है ज़रूर से ज़रूर। जब, जब भी आपका बच्चा सांस रोक लेता है, नीला करता है, तो उसको जल्दी से उसकी पीठ थपथपाइए, उसे अच्छी से बातें करिए कि बच्चा रिलैक्स हो जाए और वो सांस ले सके। लेकिन उसके बाद आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि अगर आपके बच्चे ने ये हरकत की है कि वो रोते रोते उसने सांस रोक ली है और उसके बाद जब वो सही हो गया तो आप उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार भरा स्पर्श उसको दे रही हैं, बहुत ही ज़्यादा उससे प्यार से बात कर रही हैं। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको उसको समझाना है कि बेटा इस तरह से नहीं रोते हैं, इतनी तेज़ नहीं रोते हैं, आपको ये चीज़ नहीं करनी है, आपको ये आदत धीरे धीरे छोड़नी है, आपको इस तरह से उसको सिखाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा पोलाइटली बोलेंगी बच्चे से तो बच्चे के अंदर ये और हो जाएगा कि अब उसकी कोई भी ज़िद होगी तो वो इस तरह से पूरी करवाने की कोशिश करेगा, ये उसकी आदत में शामिल हो जाएगा। बच्चे को इसका अंदाज़ा नहीं होगा कि ये उसकी सेहत के लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है। इसलिए जब भी आपका बच्चा ऐसा करे उस टाइम तो आप उसकी पीठ सहलाइए, उसको रिलैक्स करने की पूरी कोशिश करिए, लेकिन बाद में आप अपने बच्चे को बिल, बिल्कुल भी बहुत ही ज़्यादा प्यार मत करिए इस चीज़ के लिए और उसको अच्छे से समझाइए कि बेटा ये आपके लिए गलत है, आपको इस तरह की ज़िद नहीं करना चाहिए, आपकी सांस रुक जाती है, इससे आपको क्या-क्या परेशानी हो सकती है। और जब भी बच्चे ने आपके ऐसा किया है, अगर वो अचानक से बेहोश हो गया है, लेट गया है, तो आप उसको उस टाइम पे बिल्कुल भी उठाने की, बहुत ही ज़्यादा झिझोड़ने की कोशिश मत करिए, आप उसको धीरे ही धीरे सहलाइए। और अगर वो लेटा हुआ है, ऐंठ गया है एकदम, तो आप उसको लेटे ही लेटे उसको सहलाइए, हिलाइए और एकदम से उठाने की कोशिश मत करिए। अगर वो बेहोश हो गया है तो इससे भी उसका ब्लड सर्कुलेशन, जो दिमाग पे ब्लड सही से पहुंचता है, उसका ब्लड सर्कुलेशन कम हो सकता है। तो इसलिए आपको एकदम से उठाकर बिठाना नहीं है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और जब आपका बच्चा पाँच छः साल का हो जाएगा, उसकी आदत धीरे धीरे खुद ही छूट जाएगी और इसका बच्चे के माइंड पे कोई असर नहीं पड़ता है, कोई इसका आ, नुकसान नहीं होगा आपके बच्चे को। ये कुछ बच्चों में हो जाता है ऐसा, तो इसलिए आप परेशान मत होइए। लेकिन अगर आपका बच्चा बार-बार ऐसा कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।